कि नमस्कार मेरे पहरे देश्वासियों मैं आज एक बार फीर कोरोना वैस्विक महामारी पर बात करने के लिए आपके बीच आया हूँ 22 मार्च को जनता करिफ्यू का जो संकल्प हमने लिया था एक राष्ठ के नाते उसकी सिध्धी के लिए हर भारतवासी ने पूरी संवेदन सिल्ता के साथ पूरी जिम्मेदारी के साथ अपना योगदान दिया बच्चे बुजूर छोटे बड़े गरीब मद्यम हर वर्क के लोग हर कोई परिक्षा की इस घड़ी में साथ आया जनता कर्फ्यू को हर भारतवासी ने सफल बनाया एक दिन के जनता कर्फ्यू से भारत ने दिखा दिया कि जब देश पर संकट आता है जब मानवता पर संकट आता है तो किस प्रकारत है हम सभी भारतिया मिल करके एक जुड़ होकर उसका मुकाबला करते हैं आप सभी जनता कर्फ्यू के लिए उसकी सफलता के लिए प्रसंसा के पात्र है साथियों आप कॉरोना वैस्विक महामारी उस पर पूरी दुनिया की स्थिती को समाचारों के माध्यम से सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं आप ये भी देख रहे हैं कि दुनिया के समर्थ से समर्थ देशों को भी कैसे इस महामारी ने बिलकुल बेबस कर दिया है ऐसा नहीं है कि ये देश प्रयास नहीं कर रहे हैं या उनके पास संसाधनों की कमी है लेकिन कॉरोना वाइरस इतनी तेजी से फैल रहा है कि तमाम तयारियां और प्रयासों के बावजूद इन देशों में चनवती बढ़ती ही जा रही है इन सभी देशों के दो महिनों के अध्यान से जो निश्कर से निकल रहा है और एक्सपर्ट्स भी यही कह रहे हैं कि इस वैश्वीक महमारी कॉरोना से प्रभावी मुकाबले के लिए एक मात्र विकल्प है सोशल डिस्टनसिंग सोशल डिस्टनसिंग यानी एक दूसरे से दूर रहना अपने घरों में ही बंद रहना कोरोना से बचने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं है कोई रास्ता नहीं है कोरोना को फैलने से रोकना है तो उसके संक्रमन की जो साइकिल है उस साइकिल को तोड़ना ही होगा कुछ लोग इस गलत फैमी में है कि सोशल डिस्टनसिंग केवल मरीज के लिए बिमार लोगों के लिए आवशक है यह सोचना सही नहीं सोशल डिस्टनसिंग हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए है परिवार के हर सदस्ट के लिए है प्रधान मंत्री के लिए भी है कुछ लोगों की लापरवाही, कुछ लोगों की गलत सोच, आपको, आपके बच्चों को, आपके माता-पिता को, आपके परिवार को, आपके दोस्तों को, और आगे चल करके पुरे देश को बहुत बड़ी मुश्किल में जोंग देंगी अगर ऐसी लापरवाही जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है और यह कीमत कितनी चुकानी पड़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है साथियों पिछले दो दिनों से देश के अनेग भागों में लॉकडाउन कर दिया गया है राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वपून लिलने करने जा रहा है आज रात आज रात बारा बजे से पूरे देश में ध्यान से सुनिये पूरे देश में आज रात बारा बजे से संपूर्ण देश में संपूर्ण लोगडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज रात बारा बजे से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को, हर केंद्र सासित प्रदेश को, हर जिले, हर गाव, हर कस्पे, हर गली, मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है यह एक तरह से कर्फ्यू ही है, जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात, जनता कर्फ्यू से जरा जाजा सक्त कोरोना महामरी के खिलाप, मिरनायक लड़ाई के लिए यह कदम अब बहुत आवश्चक है निश्चित तोर पर इन लोकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जिवन को बचाना, आपके जिवन को बचाना, आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी बारत सरकार की, देश की हर राचे सरकार की, हर स्थानिय निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विक्ता है और इसलिए मेरी आप से प्रार्थना है, और मैं हाद जोड़ के प्रार्थना करता हूँ, कि आप इस समय देश में जहां भी हैं, वहीं रहें, अभी के हालात को देखते हुए, कि देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा, तीन सब्ता का होगा, और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी, तब मैंने आप से कहा था, कि मैं आप से कुछ सब्ता मांगने के लिए आया हूँ, आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए, हर परिवार के लिए बहुत ही महत्पूर्ण है, हेल्थ एक्सपर्स की माने, तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइकिल तोडने के लिए, कम से कम 21 दिन का समय बहुत अहम है, अगर ये 21 दिन नहीं संबले, तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा, अगर ये 21 दिन नहीं संबले, तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगे, और मैं ये बात एक प्रधान मंत्री के तौर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूँ, इसलिए बाहर निकलना क्या होता है, ये 21 दिनों के लिए भूल जाएगे, गर में रहे, गर में रहे, और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहे, साथियों, आज के फैसले ने, देश व्यापी लॉकडाउन ने, आपके घर के दरवाजे पर एक लक्ष्मन रेखा खींच दी है, आपको ये याद रखना है कि घर से बाहर पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम, आपका सिर्फ एक कदम कोरोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर में ले आ सकता है, आपको ये याद रखना है कि कई बार कोरोना से संकरमित व्यक्ति शुरुवात में बिल्कुल स्वस्थ लगता है, वो संकरमित है, इसका पता ही नहीं चलता, और इसलिए एहतियात बरतिये, अपने घरों में रहिए, वैसे जो लोग घर में हैं, वो सोचल मीडिया पर नए नए तरीकों से, बहुत इनोवेटिव तरीके से इस बात को बता रहे हैं, एक बैनर जो मुझे भी पसंद आया, मैं आपको भी ये बहुत कम शब्दों में संदेश दिखाना चाहता हूं, कोरोना यानि कोई रोड पर ना निकल ले, साथियों, एक्सपर्ट का ये भी कहना है, कि आज अगर किसी व्यक्ति में कोरोना वाइरस पहुंता है, तो उसके सरीर में, इसके लक्षन दिखने में कई-कई दिन लग जाते हैं, इस दोरान वो जाने-अंजाने हर उस व्यक्ति को संकर्मित कर देता है, जो उसके संपर्क में आता है, वर्ल हेल्थ और्गनाइजेशन की रिपोर्ट बताती है, कि इस महामारी से संकर्मित एक व्यक्ति, सुनिए, एक व्यक्ति सिर्फ हपते-दस दिन में सेंकडों लोगों तक इस बिमारी को पहुँचा सकता है, यानि ये आँख की तरह तेजी से फैलता है, वर्ल हेल्थ और्गनाइजेशन का ही एक और आँखड़ा बहुत महत्वपूर्ण है, साथ्यों दुनिया में कोरोना वाइरस से संकर्मित व्यक्तियों के संख्या को पहले एक लाग तक पहुँचने में 67 देज, 67 दिन लग गए थे, यानि एक लाग तक पहुँचने में 67 दिन, उसके बाद सिर्फ ग्याना दिन में ही एक लाग नए लोग संकर्मित हो गए, यानि दो लाग हो गए, सोचिए, पहले एक लाग लोग संकर्मित होने में 67 दिन लगे और फिर इसे दो लाख लोगों तक पहुंचने में सिर्फ ग्यारा दिन लगे। ये और भी बयावा है कि दो लाख संक्रमित लोगों से तीन लाख लोगों तक ये बिमारी पहुंचने में सिर्फ चार दिन लगे। आप अंदजा लगा सकते हैं कि कोरोना वाइरस कितनी तेजी से फैलता है और जब ये फैलना शुरू करता है तो इसे रोकना बहुत मुश्किल होता है। सात्यों यही बज़े हैं कि चीन, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, इटली, इरान जैसे अनेक देशों में जब कोरोना वाइरस ने फैलना शुरू किया तो हालात बे काबू हो गए है। और यह भी याद रखिये। इटली हो या अमेरिका, इन देशों की स्वास्त सेवा, उनके हस्पिटल, उनके यहां आदूनिक समसाधन, पूरी दुनिया में बहत्रीन है, उनकी व्यवस्ताएं बहत्रीन मानी जाती हैं। बावजुद इसके यह देश कोरोना का प्रभाव कम नहीं कर पाए। सवाल यह कि स्थिति में उमीद की किरान कहा है? उपाय क्या है? विकल्प क्या है? साथियों, कोरोना से निपटने के लिए उमीद की किरान उन देशों से मिले अनुभव है जो कोरोना को कुछ हद तक नियंत्रित कर पाए। हपतों तक इन देशों के नागरीक गरों से बार नहीं निकले। इन देशों के नागरीकों ने सत प्रतिशत, हंड्रेट परसंट सरकारी निर्देशों का पानन किया। और इसलिए ये कुछ देश अब इस महामारी से बाहार आने की और बढ़ रहे हैं। हमें भी ये मान कर चलना चाहिए कि हमारे सामने सिर्फ और सिरफ यही एक मार्ग है। एशह पंथा हा हमें गर से बाहार नहीं निकलना है। चाहे जो हो जाएं गर में ही रहना है। सोचल डिस्टंसिंग प्रदान मर्द्री से लेकर के गाउं के छोटे से नागरिक तब सब के लिए करोना से तभी बचा जा सकता है जब घर की लक्ष्मन रेखा न लांगी जाए। हमें इस महामारी के वाइरस का संक्रमन रोकना है। इसके फैलने की चेन को तोड़ना है। साथियों भारत आज उस स्टेज पर हैं जहां हमारे आज के एक्षन तै करेंगे कि इस बड़ी आपदा के प्रभाव को हम कितना कम कर सकते हैं। यह समय हमारे संकल्प को बार बार मजबूत करने का है। यह समय कदम कदम पर संयम बरत्ने का है। आपको याद रखना है, जान है तो जहान है। साथियों, यह धैर्य और अनुशासन की घड़ी है। जब तक देश में लॉकडाउन की स्थिती है, हमें अपना संकल्प निभाना है। अपना बचन निभाना है। मेरी आप से हाथ जोड़ करके प्रार्तना है। कि घरों में रहते हुए, आप उन लोगों के बारे में सोचिए, उनके लिए मंगल काम ना करिए, जो अपना कर्तब्य निभाने के लिए, खुद को खत्रे में डाल कर काम कर रहे है। उन डॉक्टर्स, उन नर्सेज, पैरामेडिकल स्टाप, पैतोलोजिस, उनके बारे में सोचिए, जो इस महामारी से एक-एक जीवन को बचाने के लिए, दिन रात अस्पताल में काम कर रहे है। अस्पताल प्रसाशन के लोग, एंबिलन्स चलाने वाले ड्राइवर, बॉर्ड बॉइज, उन सभाई कर्वचारियों के बारे में सोचिए, जो इन कठीन परिष्थितियों में दूसरों की सेवा कर रहे हैं। आप उन लोगों के लिए प्रार्षना करिए, जो आपकी सुसाइटी, आपके महलों, आपकी सडकों, सारवजनिक स्थानों को सैनिटाइज करने के काम में जुटे हैं। जिसमें और जिसके कारण इस वाइरस का नामों निशान न रहे। आपको सही जानकारी देने के लिए 24 गंटे काम कर रहे मेडिया के लोगों के बारे में भी सोचिए, जो संक्रमन का खत्रा उठाकर सडकों पर अस्पतालों में है। आप अपने आसपास के पुलीस कर्मियों के बारे में सोचिए, जो अपने घर, परिवार की चिंता किये बिना आपको बचाने के लिए, आपके परिवार को बचाने के लिए, दिन रात ड्यूटी कर रहे हैं, और कई बार कुछ लोगों के गुस्ता खेके भी शिकार हो जात हैं, गुस्सा भी जेल रहे हैं, साथियों, कौरोना, बैश्विक महामारी से बनी स्थितियों के बीच, केंद्र और देश भर की राजसरकारें, तेजी से काम कर रही हैं, रोज मरा की जिन्दगी में, लोगों को असुविदा ना हो, इसके लिए निरंतर कोशिश कर रही है सभी आवशक बस्तूओं के सप्लाइब बनी रहें, इसके लिए सभी उपाय किये गए हैं, और आगे भी किये जाएंगे निश्चित तोर पर संकट की ये घड़ी, गरीबों के लिए भी बहुत मुश्किल वक्त लेकर आई है केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के साथ, समाथ के अन्य संगठन, सिविल सुसाइटी के लोग, गरीबों को मुस्रिबत कम हो, इसके लिए निरंतर जुटे हुए है गरीबों की मदद के लिए अनेकों लोग साथ आ रहा है, साथ क्यों? जीवन जीने के लिए जो जरूरी है, उसके लिए सारे प्रयासों के साथ ही जीवन बचाने के लिए, जीवन बचाने के लिए जो जरूरी है, उसे सर्वोच्च प्रात्विक्ता देनी ही पड़ेगी इस वैश्विक महामारी से मकामला करने के लिए देश की स्वास्त सुविधाओं को तैयार करने का काम केंद्र सरकार लगातार कर रही है बीश्वस्वास्त संगास्थान, भारत के बड़े चिकित्साव और अनुसंदान संस्तानों तता स्वास्त विश्यसग्यों की सला और सुझाव पर कार्य करते हुए सरकार ने निरंतर फैसले भी लिये हैं अब कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए देश के हेल्थ इंफास्ट्रक्टर को और मजबुत बनाने के लिए केंद्र सरकार ने आज पंदरा हजार करोड रुप्य का प्रावधान किया है इससे कोरोना से जूड़ी टेस्टिंग फैसलिटीज, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विप्मेंट्स, आइसोलेशन बेट्स, आइसी यू बेट्स, बेंटिलेटर्स और अन्य जरूरी साधनों के संख्या तेजी से बढ़ाई जाएगी साथ ही मेडिकल और पेरामेडिकल मेन पावर के ट्रेनिंग का काम भी किया जाएगा मैंने राज्य सरकारों से अनुरोद किया है कि इस समय सभी राज्यों की पहली प्रात्विक्ता सिर्फ और सिर्फ स्वास्त सेवाए ही होनी चाहिए हेल्थ केर ही प्रात्विक्ता होनी चाहिए मुझे संतोष है कि देश का प्राइवेट सेक्टर भी पूरी तरह से कंदे से कंधा मिलाकर संकट और संक्रमन की इस गड़ी में देश वासियों के साब खड़ा है प्राइवेट लेप्स प्राइवेट अस्पताल सभी इस चुनोती पूर्ण दौर में सरकार के साथ काम करने के लिए आगे आ रहे हैं और अफ़ायों के ट्राविल करने की ताकत भी बहुत होती है मेरा आपसे आग्रह है कि किसी भी तरह की अफ़ा और अद्न विश्वास से बचे आपके द्वारा केंद्र सरकार राज सरकार और मेडिकल फेटेनिटी द्वारा दिये गए निर्देश और सुझाओं का पालन क करना बहुत जरूरी है मेरी आपसे प्रातना है कि इस बीमारी के लक्षणों के दवरां बीना डॉक्टरों की सलाह के कोई भी दमान न ले कि किसी भी तरह का खिलवार आपके जीवन को और खत्रे में डाल सकता है साथियों मुझे विश्वास है हर भारतिय संकट की इस गड़ी में सरकार के स्थानिय प्रसासन के निर्दाश्णों का पालन करेगा 21 दिन का लॉकडाउन लंबा समय है लेकिन आपके जीवन की रक्षा के लिए आपके परिवार की रक्षा के लिए उतना ही महत्वपुन है हमारे पास यही एक महत्वपुन रास्ता है मुझे विश्वास है हर हिंदुस्तानी इस संकट का न सिर्फ सफलता से मुकाबला करेगा बलकि इस मुश्किल घड़ी से विजय होकर निकलेगा आप अपना ध्यान रखिए अपनों का ध्यान रखिए और आत्मविश्वास के साथ कानून नियमों का पानन करते हुए पूरी तया संयम बरते हुए विजय का संकल्प करके हम सब इन बंधनों को स्विकार करें आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद